तो आज की हमारी रेसिपी है खारी की, बेकरी की वो स्वादिष्ट खारी जो हम चाय के साथ अक्सर खाना पसंद करते हैं और ये बहुत ज़्यादा क्रिस्प बनते हैं और बहुत ज़्यादा मज़ा आता है खाने में। और इसे बनाना बिल्कुल मुश्किल नहीं है, ये देखने में जितने मुश्किल लगते हैं घर में उतने ही इजी तरीके से आप इसे बना सकते हो और बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बनते हैं और इतने करारे, इतने क्रिस्प बन के तैयार होंगे कि बाहर के तो आप खाना भूल जाएंगे और हमेशा घर में ही बनाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इस रेसिपी को।
तो सबसे पहले हम यहाँ लेंगे मैदा। तो यहाँ मैंने हाफ़ के जी पूरा मैदा लिया है। मेज़रमेंट के साथ काम करेंगे तो यहाँ पे ये है हाफ़ के जी। तो हाफ़ के जी में मैंने यहाँ पे एक चम्मच के बराबर अजवाइन डाला है, जिसे आप अच्छे से अपने दोनों पाम से इस तरीके से क्रश करके डालेंगे, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पे हमने अजवाइन डाल दिया है और अब डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो जो खारी होती है उसमें ज़्यादा नमक नहीं डालते हैं, हल्का कम ही नमक डलता है। क्वांटिटी मैं आपको शो कर दूंगी कि हाफ़ के जी में कितना यहाँ पे नमक लगा है। यहाँ पे हमने दो चम्मच भर के घी डाल दिया है मोइन के लिए। तो इस तरीके से अच्छे से मिला दीजिए और इस तरीके से जब ये बनने लग जाए तो ये परफेक्ट मोइन है। देख सकते हैं कि कैसे ये मुट्ठी में बन रहा है। तो इस तरीके से अच्छे से मिला लीजिए। अब नॉर्मल पानी से थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इस आटे को हमें बिल्कुल सॉफ्ट आटा लगाना है। जैसे हम रोटी का आटा लगाते हैं उस तरीके का सॉफ्ट आटा लगाना है। बिल्कुल भी हमें टाइट नहीं लगाना है, ना मीडियम, हमें बिल्कुल सॉफ्ट लगाना है। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इस तरीके से आपको इस आटे को मिला लेना है। खारी खाने में जितनी मज़ेदार लगती है ना, बनाने में भी बहुत मज़ा आता है। जब ये बन के तैयार होएगी ना तो you feel really happy, क्योंकि ये बहुत ज़बरदस्त बन के तैयार होती है और looks good. And yes my lovely friends, अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है प्लीज़ like and subscribe कीजिए मेरे चैनल को और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिए और बेल आइकन के बटन को भी दबा दीजिए ताकि समय-समय पे आपको मेरी सारी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशंस मिल जाए। तो यहाँ पे अब हमारा जो आटा है वो हमने अच्छे से लगा के रख दिया है। तो यहाँ पे अब मैदे को ना आप आधे घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए रख दीजिएगा और आगे का प्रोसेस तब तक करते हैं। तो यहाँ पे हमें कटोरी लेंगे और चार से पाँच चम्मच हम लेंगे यहाँ पे मैदा और मैदा में ऐड करेंगे दो चम्मच के बराबर घी। तो यहाँ पे मैंने ये भर के लिया है, तो दो चम्मच के बराबर है ये घी, क्योंकि ये गाढ़ा था। तो आप इसे मिक्स करेंगे ना, गर्मी बहुत है, आराम से ये इस तरीके से एक अच्छा सा टेक्सचर बन जाएगा। तो इस तरीके का लेप हमें बना के रख लेना है घी और मैदे का। तो आगे क्या है इसका वर्क अभी आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ पे अब आटे को हमने यहाँ पे आधे घंटे के लिए रेस्ट पे छोड़ा था। तो यहाँ पे जो है आधा घंटा हो चुका है। तो इस तरीके से हल्का सा रिफाइंड ऑयल या घी थोड़ा सा ले लीजिए हाथ में और अच्छे से इसे मिला लीजिए। आटे को एक बारी फिर से इस तरीके से अच्छे से मिला लेना है।
यहाँ पे हमारा आटा हो चुका है। अब हम यहाँ पे किचन के सरफेस पे इस तरीके से ले लेंगे आटे को। मैंने बहुत अच्छे से इसको क्लीन कर दिया है, आप देख सकते हैं। और फिर यहाँ पे अब हम इस आटे को इस तरीके से स्प्रेड करेंगे, इस तरीके से फैलाएंगे लाइक that. तो धीरे धीरे करके हमें ये पूरा इस तरीके से रोल रोल करके हमें पूरा फैला लेना है। नाउ अब हम इसे कट करेंगे। तो एक चाकू की मदद से, या तो आपके पास इस तरीके से पिज़्ज़ा कटर हो तो इसको आप छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लोगे लाइक that. तो आपको ये छोटे-छोटे पेड़े बना के रख लेने हैं और फिर हम आगे का प्रोसेस करेंगे। तो ये मैंने सारे पीसेस में कट कर लिए हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे सारे पेड़े जो है हमने कट करके रख लिए हैं। अब इसे हम एक बर्तन में रख लेंगे और यहाँ पे एक पेड़ा लेंगे और इस तरीके से अच्छे से इसे हम हाथों से रोल कर देंगे और इसे अब बेलना स्टार्ट करेंगे। तो सरफेस पे थोड़ा सा मैदा छिड़क लीजिए और आराम से फिर ये आपका इस तरीके से बेल के तैयार हो जाएगा। अगर ये चिपकने लग जाए तो हल्का हल्का आप आटा डाल सकते हैं और इसे बिल्कुल पतला बेलना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे कितना पतला मैंने बेला है। तो इस तरीके से आप और भी जो है बेल लीजिए। ये दूसरा भी मैंने आपको दिखाया कि बिल्कुल आपको पतले पतले बेलने हैं। तो इस तरीके से तीसरा भी बेल चुका है। तो अब यहाँ पे जो हमने मैदा और घी का टेक्सचर बनाया था, तो ये यूज़ है इसका कि यहाँ पे एक चम्मच हमें इस तरीके से एक पूरी रोटी पे डालना है और स्प्रेड कर देना है। बिल्कुल पतली तरीके से अच्छे से चारों तरफ स्प्रेड कर देना है। नाउ एक दूसरी रोटी को उठाना है और ऊपर से इस तरीके से डाल देंगे। एक चम्मच और उसमें हम घी और मैदे का टेक्सचर लेंगे और पूरे रोटी पे इस तरीके से फैला देंगे हाथों की मदद से। हाथों का ही यहाँ पे जो है आप यूज़ कीजिएगा, अच्छे से फैल जाता है। तीसरी भी रोटी हमने इस तरीके से ली और हमने उस पर डाला और फिर हमने यहाँ पे थोड़ा सा मैदा और घी का टेक्सचर लिया और इस तरीके से स्प्रेड कर दिया लाइक that. Perfect. Now अब इस तरीके से हम इसे मोड़ेंगे और हल्का सा और यहाँ पे हम मैदे और उसका टेक्सचर लेंगे, मैदे और घी का। इस तरीके से हमने और लिया इस तरीके से। अब आपने देखा ये प्रोसेस वेरी इंपॉर्टेंट। इस तरीके से अगर आप करेंगे तो बिल्कुल परफेक्ट बनेगा आपका। ये जो खारी है ना, इतनी मज़ेदार बन के तैयार होएगी। तो इस ये प्रोसेस आपको फॉलो करना है इस तरीके से। तो अब इस तरीके से आपको बेल लेना है। तो ये जब आप बेलेंगे तो इसे पतला नहीं बेलना है, इसे हमें बेलना है मोटा मोटा। तो साइड के इस तरीके से किनारी निकाल दीजिए। अब हम इसे तो आप चाकू की मदद से या तो आपके पास जो भी हो उस तरीके से आपको कट कर लेने हैं। तो आप छोटे-छोटे पीसेस में या आपको जो भी साइज़ रखना हो इसका आप रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ कि इस तरीके से इतना मोटा होना चाहिए, लाइक that. देखिए लेयर दिखेगी आपको यहाँ पे। तो आप जितनी भी लेयर यहाँ पे रखना चाहते हैं, मैंने यहाँ पे तीन लेयर वाला रखा है, आप चार पाँच जितनी भी मर्जी आप लेयर वाला रख सकते हैं। बहुत अमेजिंग लगता है देखने में। तो नाउ हमने गैस पे पैन चढ़ा दिया था। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने एक छोटा सा आटा डाल के देखा तो तेल जो है हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। तेल गर्म होने की निशानी यही होती है कि आप जब आप आटा डालेंगे तो ऊपर आ जाएगा। तो यहाँ पे एक एक करके जो हमारे पीसेस कट करके रखे थे हमने खारी की, वो हम डाल देंगे। यहाँ पे हमें ज़्यादा तेल खारी नहीं डालनी है। हमें यहाँ पे देख सकते हैं कि इतना तेल है तो हमने सात से आठ खारी डाली, क्योंकि ये अभी फूल के डबल हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि ये डबल हो चुके हैं फूल के। धीरे धीरे इसे पलटते रहिए और ये प्रोसेस आपको लो टू मीडियम फ्लेम पे करना है। हाई बिल्कुल मत कीजिएगा, मीडियम भी मत रखिएगा, लो फ्लेम पे ही इसे रखिएगा ताकि अंदर तक अच्छे से पके। तो यहाँ पे मैंने ये जो प्रोसेस किया है ना, पूरा लो फ्लेम पे किया है। लो फ्लेम पे आप देख सकते हैं कि कितना प्यारा कलर आ चुका है इस खारी का। लुक्स वाओ ब्यूटीफुल, देख सकते हैं। ये तो हमारी खारी जो बन के तैयार हो चुकी है। तो आप इसे प्लेट में निकाल लेंगे। तो सेम प्रोसेस के साथ आपको सारी खारियाँ बना के तैयार कर लेनी है। तो अब हमने सारी खारियाँ इस तरीके से निकाल निकाल के एक प्लेट में रख ली है। सी बिल्कुल फूली फूली बन के तैयार होती है, इतनी क्रिस्प बन के तैयार होती है। सी हमारी जो सारी खारी है बन के तैयार हो चुकी है। मैं यहाँ पे आपको तोड़ के दिखाती हूँ, परफेक्ट क्रंच। तो ये आपकी मज़ेदार खारी बन के तैयार है। बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप इस रेसिपी को फॉलो कीजिएगा और ये इजी सी खारी आप घर पे बना के तैयार कर लेंगे। तो शाम की चाय के साथ एंजॉय कीजिए, अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye.